Hello and welcome to our channel JH Study Maths. Hopefully आप सब <clears throat> ठीक ठाक होंगे और आपके अपने एग्ज़ाम की जो प्रिपरेशन है वो भी ठीक चल रही होगी। तो आज हम Class 9th का चैप्टर सेकंड और उसकी जो एक्सरसाइज 2.5 है उसका ट्वेल्थ क्वेश्चन है जो कि प्रूव करना है हमने कि जो x cube plus y cube plus z cube minus three x y z is equal to one by two into x plus y plus z और फिर बड़ी ब्रैकेट में एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर प्लस में वाई वाई माइनस जेड का होल स्क्वायर और फिर प्लस में जेड माइनस एक्स का होल स्क्वायर है, ये हमने प्रूव करना है। <clears throat> तो इसके लिए हम क्या करेंगे ना, इसकी जो राइट हैंड साइड है उसको मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा, उससे हम क्या ले आएंगे, लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व करके ले आएंगे, तो वहाँ से प्रूव हो जाएगा। तो जो राइट हैंड साइड है उसमें हमारे पास क्या है, वन बाई टू है पहले, फिर जो पहली ब्रैकेट है उसमें x plus y plus z और फिर जो यहाँ पे बड़ी ब्रैकेट है, फिर छोटी ब्रैकेट में पहले वाली में एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर है, देन प्लस डाल के वाई माइनस जेड का होल स्क्वायर है, देन प्लस डाल के जेड माइनस एक्स का होल स्क्वायर है। तो हम क्या करेंगे, ये जो छोटे वाली ब्रैकेट्स हैं सारी बड़ी ब्रैकेट के अंदर, उनको ओपन करेंगे। तो अगर आप ध्यान से देखोगे सारी की सारी वो जो ब्रैकेट्स हैं तीनों तीनों पे ही हमारा ए प्लस बी का होल स्क्वायर अप्लाई हो रहा है। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, वो होता है पहले ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B. तो पहली ब्रैकेट पे अप्लाई करोगे तो एक्स का स्क्वायर प्लस में वाई का स्क्वायर और माइनस में टू एक्स वाई, ये पहली ब्रैकेट सॉल्व होगी। ऐसे ही दूसरी ब्रैकेट को करोगे तो वाई का स्क्वायर प्लस में जेड का स्क्वायर और माइनस में टू वाई जेड। देन ऐसे ही जो तीसरी ब्रैकेट है उसको सॉल्व करोगे तो जेड का स्क्वायर प्लस एक्स का स्क्वायर और माइनस में टू जेड एक्स। तीनों की तीनों जो ब्रैकेट है उन पे हमारी सेम ही आइडेंटिटी अप्लाई हुई है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो अभी ये one by two again as it is, ये पहली ब्रैकेट जो पूरी है वो सारी as it is x plus y plus z. अभी ये जो बड़ी ब्रैकेट है इसमें अगर आप देखोगे यहाँ पे एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे भी एक्स स्क्वायर है, दोनों प्लस के हैं तो क्या हो गया, टू एक्स का स्क्वायर हो गया। ऐसे ही वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर भी हमारा टू टाइम्स है तो ये क्या हो जाएगा, टू वाई स्क्वायर। ऐसे ही जेड स्क्वायर जेड स्क्वायर भी हमारा टू टाइम्स है तो इनको ऐड करोगे तो ये क्या हो जाएगा, टू जेड स्क्वायर हो जाएगा। और माइनस में टू एक्स वाई बचा हुआ है, माइनस में टू वाई जेड बचा हुआ है और अगेन ऐसे ही टू जेड एक्स बचा हुआ है।
तो अभी वन बाय टू हमारा एज इट इज़, ये जो दूसरे वाली ब्रैकेट है हमारी, इसमें अगर देखोगे आप तो सारी की सारी टर्म्स के साथ टू मल्टीप्लाई में है, तो वो टू हमने क्या किया, यहाँ पे कॉमन निकाल दिया बिल्कुल बाहर। तो ये पहली bracket x plus y plus z as it is, क्योंकि इसमें से हम कॉमन निकाल चुके हैं तो टू तो कॉमन निकल ही गया, तो यहाँ पे बचा क्या, एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर प्लस जेड का square minus x y minus y z और ऐसे ही माइनस का जेड एक्स। तो ये टू से टू तो हमारा कैंसिल हो गया और हमारे पास क्या बच गया, पहली ब्रैकेट में बच गया x plus y plus z और दूसरी ब्रैकेट में एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर और प्लस में ऐसे जेड का स्क्वायर माइनस में एक्स वाई, फिर माइनस में वाई जेड और फिर माइनस में जेड एक्स। तो अगर आप एट्थ आइडेंटिटी अपनी याद करोगे तो उसमें क्या होता है, उसकी राइट हैंड साइड सारी की सारी यही होती है और लेफ्ट साइड में क्या होता है, उसके लेफ्ट साइड में उसमें होता है एक्स का क्यूब प्लस वाई का क्यूब प्लस जेड का cube minus three x y z, जो कि हमारी इसमें लेफ्ट हैंड साइड भी है। तो left hand side is equal to right hand side हो गई, हेंस वेरीफाइड हो गया, हेंस प्रूव्ड या फिर वेरीफाइड। हाँ, यहाँ पे क्योंकि हमने ऊपर वो आइडेंटिटी यूज़ की है तो वो आइडेंटिटी आप यहाँ पे लिख जरूर देना कि जो x cube plus y cube plus z cube और माइनस में three x y z is equal to किसके होता है, पहली ब्रैकेट में होता है x plus y plus z और फिर उसी के साथ मल्टीप्लाई में हमारे पास जो दूसरी ब्रैकेट होती है उसमें होता है एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर प्लस जेड का square minus x y minus y z और ऐसे ही माइनस जेड एक्स होता है, जो कि हमने यहाँ पे ये सारा सॉल्व करके लेके आए थे इसकी राइट हैंड साइड को सॉल्व करके। तो वो हमारी ये पूरी की पूरी ये वाली साइड बन गई थी, इसके इक्वल होता है तो हमने उसकी जगह पे ये लिख दिया आइडेंटिटी यूज़ करके, और यही हमारे इसमें प्रूव करने वाली जो चीज़ है उसकी लेफ्ट हैंड साइड भी है। तो मीन्स जो दोनों लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड है दोनों के रिजल्ट सेम आ गए, इक्वल आ गए, तो मीन्स प्रूव हो गया। होपफुली आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी भी लगी होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और अपने साथियों के साथ शेयर भी ज़रूर कर दीजिए ताकि हमारा जो हौसला है वो बढ़ता रहे और आपके लिए हम ऐसी ही और वीडियोज़ लेके आते रहें। And thanks for watching the video.